निम्बार्काचार्य भारत के प्रसिद्ध दार्शनिक थे जिन्होंने द्वैताद्वैत का दर्शन प्रतिपादित किया। उनका समय तेरहवीं शताब्दी माना जाता है, किंतु निम्बार्क संप्रदाय का मानना है कि निम्बार्क का प्रादुर्भाव तीन हजार छियानवे ईसा पूर्व, आज से लगभग पाँच हजार वर्ष पूर्व हुआ था। निम्बार्क का जन्म स्थान वर्तमान आंध्र प्रदेश में है। सनातन संस्कृति की आत्मा श्री कृष्ण को उपास्य के रूप में स्थापित करने वाले निम्बार्काचार्य वैष्णवाचार्यों में प्राचीनतम माने जाते हैं। राधा कृष्ण की युगलोपासना को प्रतिष्ठापित करने वाले निम्बार्काचार्य का प्रादुर्भाव कार्तिक पूर्णिमा को हुआ था। भक्तों की मान्यतानुसार आचार्य निम्बार्क का आविर्भाव काल द्वापरांत में कृष्ण के प्रपौत्र वज्रनाभ और परीक्षित पुत्र जन्मेजय के समकालीन बताया जाता है। इनके पिता अरुण ऋषि की में परीक्षित की भागवत कथा श्रवण के प्रसंग सहित अनेक स्थानों पर उपस्थिति को विशेष रूप से बतलाया गया है। हालांकि आधुनिक शोधकर्ता निम्बार्क के काल को विक्रम की पांचवीं सदी से बारहवीं सदी के बीच सिद्ध करते हैं। संप्रदाय की मान्यतानुसार इन्हें भगवान के प्रमुख आयुध सुदर्शन का अवतार माना जाता है। इनका जन्म वैदुर्य पत्तन दक्षिण काशी के अरुणाश्रम में हुआ था। इनके पिता अरुण मुनि और इनकी माता का नाम जयंती था। जन्म के समय इनका नाम नियमानंद रखा गया और बाल्यकाल में ही ये ब्रज में आकर बस गए। मान्यतानुसार अपने गुरु नारद की आज्ञा से नियमानंद ने गोवर्धन की तलहटी को अपनी साधना स्थली बनाया। बचपन से ही यह बालक बड़ा चमत्कारी था। एक बार गोवर्धन स्थित इनके आश्रम में एक दिवाभोजी यति, केवल दिन में भोजन करने वाला सन्यासी, आया। स्वाभाविक रूप से शास्त्र चर्चा हुई पर इसमें काफी समय व्यतीत हो गया और सूर्यास्त हो गया। यति बिना भोजन किए जाने लगा। द्वैताद्वैत या निम्बार्क संप्रदाय के प्रवर्तक वैष्णवों के प्रमुख चार संप्रदायों में से एक संप्रदाय है द्वैताद्वैत या निम्बार्क संप्रदाय। निश्चित रूप से यह मत बहुत प्राचीन काल से चला आ रहा है। श्री निम्बार्काचार्य जी ने परंपरा प्राप्त इस मत को अपनी प्रतिभा से उज्ज्वल करके लोक प्रचलित किया। इसी से इस द्वैताद्वैत मत की निम्बार्क संप्रदाय के नाम से प्रसिद्धि हुई। ब्रह्म सर्वशक्तिमान है और उनका सगुण भाव ही मुख्य है। इस जगत के रूप में परिणत होने पर भी वे निर्विकार हैं।
जगत से अतीत रूप में वे निर्गुण हैं। जगत की सृष्टि, स्थिति एवं लय उनसे ही होते हैं। वे जगत के निमित्त एवं उपादान कारण हैं। जगत उनका परिणाम है और वे अविकृत परिणामी हैं। जीव अणु है और ब्रह्म का अंश है। ब्रह्म जीव तथा जड़ से अत्यंत पृथक अपृथक भी हैं। जीव भी ब्रह्म का परिणाम तथा नित्य है। इस सृष्टि चक्र का प्रयोजन ही यह है कि जीव भगवान की प्रसन्नता एवं उनका दर्शन प्राप्त करे। जीव के समस्त क्लेशों की निवृत्ति एवं परमानंद की प्राप्ति भगवान की प्राप्ति से ही होगी। ब्रह्म के साथ अपने तथा जगत के अभिन्नत्व का अनुभव ही जीव की मुक्तावस्था है। यह भगवत प्राप्ति से ही संपन्न होती है। उपासना द्वारा ही ब्रह्म की प्राप्ति होती है। ब्रह्म का सगुण एवं निर्गुण दोनों रूपों में विचार किया जा सकता है, किंतु जीव की मुक्ति का साधन भक्ति ही है। भक्ति से ही भगवान की प्राप्ति होती है। सत्कर्म एवं सदाचार के द्वारा शुद्ध चित्त में जब भगवत कथा एवं भगवान के गुणगण श्रवण से भगवान की प्रसन्नता प्राप्त करने की इच्छा जागृत होती है, तब मुमुक्षु पुरुष सद्गुरु की शरण ग्रहण करता है। गुरु द्वारा उपदिष्ट उपासना द्वारा शुद्ध चित्त में भक्ति का प्राकट्य होता है। यही भक्ति जीव को भगवत प्राप्ति कराकर मुक्त करती है। गोपाल मंत्र की दीक्षा। थोड़े में द्वैताद्वैत मत का सार यही है। भगवान नारायण ने हस्त स्वरूप से ब्रह्मा जी के पुत्र सनक, सनंदन, सनातन एवं सनई कुमार को इसका उपदेश किया। सनकादि कुमारों से इसे देवर्षि नारद ने पाया और देवर्षि ने इसका उपदेश निम्बार्काचार्य जी को किया। यह इस संप्रदाय की परंपरा है। निम्बार्काचार्य ने अपने ब्रह्मसूत्रों के भाष्य में अस्मद गुरुवे नारदाय कहा है। सनकादि कुमारों का भी उन्होंने स्मरण किया है। उसी ग्रंथ में गुरु परंपराओं में देवर्षि नारद ने निम्बार्काचार्य को गोपाल मंत्र की दीक्षा दी, ऐसी मान्यता है। निम्बार्काचार्य का भक्तिपरक मत महर्षि पतंजलि ने अष्टांग योग और ईश्वर प्रणिधान ये दो मार्ग आत्मोद्धार के लिए निर्दिष्ट किए थे। निम्बार्क ने इन तीनों मार्गों को दो मार्ग न कह करके इनके सहभाव से संपन्न भक्ति योग का प्रवर्तन किया, जिसमें चिदानंद संबलित प्रेम भाव का प्राधान्य है। इस प्रेम भाव से द्वैत और अद्वैत दोनों अवस्थाओं का सामंजस्य होता है। प्रेमी, प्रेम पात्र और प्रेम तीनों का ऐक्य हो जाना ही अद्वैत अवस्था है।
जो लोग केवल चिदंश पर ही बल देते हैं, वे ज्ञान मार्गी कहलाते हैं। चिद अंश ही ज्ञान का भाव है। आनंद अंश पर बल देने वाले लोग भक्त कहलाते हैं। ज्ञान और आनंद दोनों भावों का जो सामंजस्य होता है, उसमें चित्त और आनंद का तथा ज्ञान और भक्ति का सामंजस्य हो जाता है। पातंजल योग दर्शन की साधना ज्ञान मार्ग की है। उसमें समाधि के माध्यम से चिदंश साक्षात्कार की विधि बतलाई गई है। पतंजलि ने ईश्वर प्रणिधान के माध्यम से जो साधना बताई है, उसमें आत्मसमर्पण के द्वारा आनंद अंश की उपलब्धि रहती है। महामोपाध्याय गोपीनाथ कविराज ने ग्लीनिंग्स फ्रॉम द तंत्रस की भूमिका में यह लिखा है कि भक्त दो प्रकार के हुए हैं, एक वे जो भक्ति को केवल भाव रूप से जानते हैं और दूसरे वे जो रस रूप से उसकी अनुभूति करते हैं, जिसका उद्देश्य भगवत धाम में प्रविष्ट होकर भागवत सेवा का आनंद लेना है। उनके लिए राम मार्ग ही श्रेयस्कर है। तात्पर्य यह है कि सांसारिक राग जब भगवत चिंतन का माध्यम बन जाता है तो वह राग ही प्रेम रस के रूप में परिणत हो जाता है। निम्बार्क संप्रदाय के भक्त कवि जयदेव के गीत गोविंद का भी इसी परिप्रेक्ष्य में समझना चाहिए।